नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel English dose with Abhi में और मैं हूं अभिनव श्रीवास्तव। तो मित्रों, जैसा कि मैंने आपसे कल कहा था कि मैं आपके gender का पार्ट टू लेकर के आऊँगा, जिसमें मैं आपको gender कन्वर्जन, gender चेंज के बारे में बताऊंगा, masculine to feminine gender के बारे में। तो मैं आज उसी की वीडियो को लेकर के आया हूं और वीडियो को अंत तक देखिएगा, क्योंकि अगर ये आपने आज इस वीडियो को मेरी देख लिया तो आपका एक नंबर हंड्रेड परसेंट पक्का है। वो किसी भी एग्जामिनेशन में पूछा जाता हो, आपका कोई भी आप सेक्शन उठा के देखिएगा, आपको यहाँ से एक नंबर का प्रश्न जरूर बनेगा gender टॉपिक से। ठीक है, तो आइए शुरुआत करते हैं आज के अपने स्पेशल वर्ड्स की और आपको बताते हैं कि masculine gender से feminine gender क्या होगा, क्योंकि यहाँ से एक प्रश्न बना है। आइए आपको दिखाते हैं। सबसे पहला वर्ड है दोस्तों हमारा लैड। लैड मीन्स दोस्तों होता है लड़का। ये masculine gender है, आप यहाँ देख सकते हैं, ये masculine gender है यहाँ पर, और ये आपका feminine gender है। ठीक है, मैंने दो इस तरह इधर एक ये कॉलम इधर का बनाया है, एक इधर बनाया है, तो आप उसको देख के समझ लीजिएगा। तो लैड आपका masculine gender में मतलब लड़का, लैड लेस। ठीक है, नेक्स्ट आपका है स्टैग। स्टैग मीन्स दोस्तों होता है, वैसे दोस्तों स्टैग का मतलब, अ, हिरन के लिए भी, हिरनी के लिए यूज़ किया जाता है। ठीक है, यहाँ पर है स्टैग बारहसिंघा और हिंड मीन्स आपका बारहसिंघी हो जाएगा। अगर बात करें लवर, तो दोस्तों लवर और लवर का हो जाएगा बिलव्ड। लवर मीन्स प्रेमी और बिलव्ड मीन्स प्रेमिका। नेक्स्ट ड्रैक। ड्रैक का मतलब दोस्तों है नर बतख। जो नर बतख होती है उसे ड्रैक बोलते हैं, और यहाँ पर आपका डक हो जाएगा मादा बतख। अगर बात करें बैचलर की, तो आपका बैचलर का दोस्तों हो जाएगा, जिसको कुंवारा कहते हैं, लड़के के लिए बैचलर और लड़कियों के लिए दोस्तों स्पेंस्टर या मेड भी यूज किया जाता है। बात करें नेक्स्ट की, तो गैंडर। गैंडर मीन्स दोस्तों नरहंस। जो नरहंस होता है उसे गैंडर बोलते हैं, masculine gender, और feminine gender इसका देखा जाए तो गूज हो जाएगा। नेक्स्ट की ओर बढ़ें तो आपका ये हो जाएगा फॉक्स। फॉक्स का मतलब नर लोमड़ी, और यहाँ पर विक्सन का हो जाएगा मादा लोमड़ी। फिर बक। बक का दोस्तों आप याद रखिए, यहाँ पर ये पूछा जा चुका है आपका डॉग। डॉग का दोस्तों पूछा गया था, जिसका अपोजिट यहाँ पर जो, अ, masculine gender था वो बक था। बक का मतलब होता है नर जो खरगोश होता है उसे बक बोलते हैं और मादा खरगोश को डॉग बोलते हैं। नेक्स्ट की ओर बढ़ें अगर हम लोग, तो आपको दिखाना चाहूँगा यहाँ रैम। रैम का मतलब भेड़ा है दोस्तों। जो भेड़ा होता है मतलब जो भेड़ जिसे आप बोलते हैं, तो उसी का masculine gender भेड़ा हो गया, और you means हो गया भेड़ी। ठीक है, लॉयन का लॉयनेस हो जाएगा, ये कॉमन है। उसके बाद ये बहुत ज़्यादा पूछा गया है, ये, ये वाला आपका ये दो बहुत ज़्यादा पूछे जा चुके हैं। और मॉन्क आपने देखा होगा, मॉन्क का मतलब दोस्तों होता है साधु, जो साधु लोग होते हैं वो होते हैं मॉन्क। और मॉन्क का feminine, feminine gender हो जाएगा नन, नन का मतलब साध्वी। Tiger, tigress, prince, princess, poet, poetess, ये सब दोस्तों तो नॉर्मल से हैं। होस्ट, होस्टेस और एम्परर, एम्प्रेस, ये आपके नॉर्मल हैं। अब मैं आपको मेन मेन जो स्पेशल है मैं वो बताऊंगा स्पेशल आपको। बोर मीन्स दोस्तों होता है सुअर, ठीक है, और सो मीन्स होता है आपका जो बोर मीन्स है नर सुअर, और सो मीन्स हो जाती है आपकी जो मादा सुअर होती है उसे हम लोग बोलते हैं सो, ठीक है। नेक्स्ट की ओर अगर बढ़े हम लोग तो ब्रिजग्रूम और उसके बाद ब्राइड, ये तो आप अच्छी तरीके से जानते हैं। फिर आ जाता है आपका कॉल्ट। कॉल्ट का मतलब होता है दोस्तों जो घोड़े का नर, मतलब जो घोड़े का बच्चा होता है नर, उसे कॉल्ट बोलते हैं, और उसका feminine gender होता है फिली, ठीक है। नेक्स्ट आपको बताऊं तो अर्ल, अर्ल का मतलब होता है सामंत, और उसका जो यहाँ पर हो जाएगा feminine gender वो हो जाएगा काउंटेस। नेक्स्ट आपको दिखा सकता हूं मैं यहाँ वेजर्ड, विजर्ड, विजर्ड का मतलब दोस्तों होता है जादूगर, विजर्ड का मतलब होता है जादूगर। और यहाँ पर जो विच है, विच का मतलब हो गया जादूगरनी। और दोस्तों यहाँ पर, अ, इसे जो है विच के लिए दोस्तों, अ, डायन जो आप का मतलब यूज करते हैं हम लोग वर्ड, तो डायन के लिए भी यूज किया जाता है विच, ठीक है, जादूगरनी, जादूगर, जादूगरनी। बात करें डक, तो डक का ज-, डचेस हो जाएगा यहाँ पर। उसके बाद बुलक का दोस्तों ये हैफर याद रखिए, ठीक है, ये आपका हो जाएगा। हार्ट का हिरन, और इसके लिए हम लोग यूज करते हैं रो, आर ओ ई रो, ठीक है, नर हिरन हार्ट, और आपका जो मादा हिरन हो जाएगी वो रो हो जाएगा। उसके बाद आपका बन जाता है स्वैन, तो स्वैन के लिए आप यूज़ करेंगे, स्वैन का मतलब युवा पुरुष, और निम्फ यहाँ पर मतलब मेल जो होता है युवा पुरुष उसके लिए स्वैन यूज करते हैं, और निम्फ आपका मादा जो शिशु होता है छोटी उसके लिए यूज करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आपका जो हो जाएगा मित्रों, इंपॉर्टेंट हैं ये अपने आप में सारे के सारे किसी ना किसी फॉर्मेट में पूछे हुए हैं, अलग-अलग जगह से मैंने इनको कलेक्ट करके आपके, अ, एनालिसिस करने के बाद ये, अ, मैंने बनाए हैं एक पूरा लिस्ट। तो यहाँ से उम्मीद नहीं है मेरे ख्याल से, तो मैंने पूरी कोशिश की है कि आपको इससे बाहर आपका एक भी क्वेश्चन न जाए, और 100% मैं कह भी सकता हूँ कि शायद अब इससे बाहर नहीं भी जाएगा, ठीक है। तो इसलिए वीडियो को अंत तक देखें। लगभग 50 से ज़्यादा मैंने यहाँ पर लिए हैं जो कि आपके अलग-अलग फॉर्मेट्स में पूछे जा चुके हैं। अब आपका बन जाता है बिली गोट। दोस्तों बिली गोट का मतलब होता है बकरा, और बिली गोट के लिए हम यूज़ करते हैं नैनी, नैनी गोट मतलब यहाँ पर बकरी। वैसे तो आमतौर पर हमने दोस्तों गोट ही पढ़ा है, गोट मीन्स बकरी, लेकिन मैं आपको ये पूरा एक्सप्लेनेशन के साथ बता दूं कि बिली गोट का मतलब बकरा और नैनी गोट का मतलब बकरी। आगे आपको ले चलते हैं, अगला आपका बन जाता है टॉम कैट।
अब देखा होगा आपने दोस्तों एक ऐप आपका टॉम कैट होता था, वो आपके जैसा आप करते थे आपको कॉपी करता था और उसके बाद में आपकी नकल करने के बाद वो ऐप आपने बहुत ज़्यादा बिल्ली वाला देखा होगा। तो वही यहाँ पे टॉम कैट, टॉम कैट आपका देख सकते हैं, जो ये टॉम कैट है ये आपका दोस्तों ये आपका नर जो है बिल्ली के रूप में जाना जाता है, ठीक है, जिसे बिल्ला हम लोग कह देते हैं। तो ये नर बिल्ली है और इसे टैबी कैट से हम रिप्लेस करते हैं, मतलब सॉरी दोस्तों टैबी कैट इसका feminine gender है जिसे हम बिल्ली कह सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं आपका जैक एस, मतलब जो नर गधा होता है, नर गधा जो होता है उसे हम लोग बोलते हैं जैक एस, और जो उसका अपोजिट हो जाएगा वो दोस्तों हो जाएगा जेनी एस, ठीक है। मतलब जो मादा गधा, मतलब जैसे गधी जिसे हम बोलते हैं तो वो आपकी हो जाएगी, जिसे हम गधी बोल देते हैं तो वो आपकी हो जाएगी जेनी एस, ठीक है। आगे आपको ले चलता हूं काउ स्पैरो। काउ स्पैरो का दोस्तों हो जाएगा हेन स्पैरो, ठीक है, ये काउ स्पैरो उसका हेन स्पैरो हो जाएगा। और बुल एलिफेंट का दोस्तों हो जाएगा काउ एलिफेंट। याद रखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि बुल एलिफेंट ये आपका जो है वो मतलब आपका नर हाथी है और इसे हम हथनी बोलते हैं, तो हथनी के लिए आप यूज करते हैं काउ एलिफेंट। तो दो देखिए यहाँ पर आप एक बात और समझ लीजिए कि आपको यहाँ पर मैं स्पेशलिटी के साथ अलग-अलग कैटेगरी वाइज आपको मीन्स भी बता रहा हूँ कि आप इससे आपका वोकेबलरी का जो, अ, मेंटेन हो जाएगा, आपका वोकेबलरी भी सिस्टम मेंटेन हो जाएगा। आगे ले चलता हूँ आपको नेक्स्ट की ओर, और नेक्स्ट आपका है चेयरमैन। दोस्तों यहाँ याद रखिएगा कि चेयरमैन का अक्सर लोग यहाँ पर चेयरमैन के लिए दोस्तों क्या लिख देंगे, चेयर वुमेन, चेयर वुमेन लिख देंगे और ये इनका गलत हो जाएगा। याद रखिए चेयरमैन के लिए चेयर पर्सन आता है, तो इस बात का जरूर ध्यान रखिए। नेक्स्ट, इसीलिए मैंने यहाँ पे देखिए इंपॉर्टेंट का भी एक कॉलम यहाँ पर एक सॉरी टाइटल दिया है। नेक्स्ट अगर आपको दिखाऊं तो आपका बन जाता है स्पोक्समैन, और स्पोक्समैन का दोस्तों यहाँ पर स्पोक्समैन का बिल्कुल वही सिस्टम है कि स्पोक्स, स्पोक्स वुमेन यहाँ पर नहीं होगा, ये बात याद रखिएगा, ये बनेगा आपका स्पोक्स पर्सन। बात को अच्छी तरह से समझते हुए चलिए क्योंकि यहाँ पर ये सारे के सारे एक नंबर आपको देने वाले हैं। आगे अब यहाँ पर समझिए कि स्टेट्समैन जब आपका आएगा तो आप स्टेट्स वुमेन लिखेंगे, ये चीज़ समझ लीजिए, ये तीन अपने आप में इंपॉर्टेंट ज़्यादा हो जाते हैं। आगे आपको दिखाऊं तो ट्यूटर, मतलब जो मेल टीचर आप जैसे हायर करते हैं अपने घर पर बच्चे को पढ़ाने के लिए, तो उसको हम लोग यो करते हैं, कहते हैं ट्यूटर। लेकिन जब आपके वो फीमेल टीचर आप अगर उसको कर रहे हैं या फीमेल कोई आप लेकर के मतलब, अ, कैंडिडेट आपके वहाँ आ रहा है कुछ सिखाने के लिए या पढ़ाने के लिए, तो उसे आप गवर्नेस के तौर पे कहेंगे, ठीक है। मतलब ट्यूटर masculine gender और फेमिनिन गवर्नेस हो जाएगा उसका, ठीक है। अब नेक्स्ट आपको मैं दिखाऊं तो यहाँ पे आपका बन जाता है ड्रोन, जो कि पूछा जा चुका है। ड्रोन का मतलब होता है दोस्तों नर मधुमक्खी, और यहाँ पर बी आपका मादा मधुमक्खी के लिए यूज किया जाता है। तो मित्रों यहाँ पर एक भी आपको मैंने जितना भी दिखाया है, आप चाहें तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा इसको एक बार स्लाइड कर रहा हूँ, यहाँ से आप एक स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं जल्दी से इसका। और अब मैं इसका भी नेक्स्ट पार्ट भी आपको दिखा दूँ, आप यहाँ से भी इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आप बाद में अपने नोट्स स्वयं बनाइए, खुद बनाइए और कोशिश करिए अपने आप बनाने के बाद आप चीज़ों को अपने हिसाब से याद करें, ठीक है। तो यहाँ पर एक भी मेरे ख्याल से बाहर नहीं जाएगा कि ये सब के सब कहीं ना किसी ना किसी एग्जामिनेशन में पूछे जा चुके हैं और अलग-अलग जगह से मैंने इनको एक, एक तरीके से चूज़ करके फिल्टर करने के बाद ये फिल्टर मटेरियल आपके सामने मैं लेकर के आया हूँ। तो यदि मेरा प्रयास आपको अच्छा लगा है, वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। यदि पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर टच करिए। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, एक बार आप सभी को, आपका सभी का दिन शुभ हो।